हलो एंड वेलकम टू आईबीस 24 गैजट्स मैं हूं सोनम आपके साथ और लेकर आई हूं बहुत सारे लेटिस गैजट्स अपडेट्स अधेर सारी टेकनिकल अपडेट्स इस बार पाथ जार का फायदा आपका जरूर हो सकता है इस वीडियो देखने से चलिए देखते हैं कैस तो चलिए फिर मैं आपको लेकर आई हूं वीडो में जहां पर हम आपको दिखाने वाले वी 27 का पूरा सीडीज तो वी टू सेवन में हम करेंगे वी टू सेवन और वी टू सेवन प्रो दोनों के कंपैरिजन में देखेंगे और मैं आपको बताऊंगे पूरी तरह से कि आपके कैसे 5,000 रुपे बचने वाले हैं तो चलिए जानते हैं पूरे वीडियो में तो वीवो वी 27 में आपको मिल जाएंगे कलर में दो वेरेंग्स ये तो मुझे समझ में आ गया है ये जो है हमारा UV sensitive back है इसका कैसे ये change होता है वो भी हम आपको बताएं लेकिन बाकी सारे features आप बताएंगे भाया कि फटा फट से अगर मुझे इसके hardware के बादे में जानना है तो कैसा है इसका hardware वी 27 सीरीज में आपको प्रोसेसर काफी अच्छा मिलता है Media Tech Dimensity 8200 का प्रोसेसर है जिसमें आप गेमिंग काफी इच्छी काफी सीमलेस काफी स्मूथ कर सकती है तो हाथ में उथाने से इसका जो लुक प्रीज द काफी लाइट है मैं अगर आपको बताओं कि यहाँ पर हमारे पास एक on-off switch है, volume rockers है, नीचे की तरफ पर हमारे पास है speaker, charging का slot, sim का slot यहाँ पर दिया हुआ है, उसके अलावार एक side पर आ जाता है कि यह पूरा side हमारे पास curve display के लिए रखा हुआ है, जो कि काफी अच्छा है, और उपर की तर front है, जो back है, दोनों ही बहुत फास है, मेरे इसाब से यह 50 megapixel का camera लेके चलता है, front में भी और back में भी, आपको OIS camera मिलता है, जिसमें अगर आप कोई video shoot करते हैं, कुछ कहीं आप ऐसी जगह पे जा रहे हैं, जहापर आपका hand shake हो रहा है, तो इसके अलावा, जब हम hardware की बात क हैं, तो कितने variants में यह available है, इसके V27 series में आपको दो variants मिलते हैं, जो की है 8128 and 2256, उसके बाद अगर आप pro पे जाते हैं, V27 pro पे तो आप आपको तीन variants दिखने को मिलते हैं, जो 8128, 8256 and 2256, उसके बाद सबसे जादा जो main highlight है, इस phone की जो काफी जादा अच्छी और कोई brand अभी तक के जो नहीं किया है, वो है इसकी aura light, मैं आपको इसकी aura light on करके दिखाता हूँ, यह देखिए, काफी जादा यह look में अच्छा आता है, उसके बाद जाप जब आप इसको on करके जब आप अपनी portrait photos खीचते हैं, तो काफी जादा अच्छी है, हम लोग ring light हमको अलग कि यह aura light एक blessing हो सकता है, उसके बाद आजाते है, इसकी charging बहुत अच्छी charging speed है, 66 volt की fast charging इसमें वीवर ने दी हुई है, जो आपका phone 0-50% सिर्फ 19 minutes में हो जाएगा, यह आप breakfast करते-करते, चार्ज पे लगा दीजिए phone, आप breakfast करके उठेंगे, आपका phone 60% चार्ज जाएगा, 65 बहुत अच्छा है, all day long आप phone को use कर सकते हैं, और अब हम camera जो यहाँ पर देख पार है, तो triple camera का setup यहाँ पर है, इसके और details के बारे में हम जानते हैं कि क्या इसकी specifications है, 50 megapixel का जो आपका primary camera आता है, जो कि मैंने आपको बताया, होआ ही है, इस camera है, वीडियो आपकर रिकॉर् इसके बाद आप दूसरा camera देखेंगे, जो की 8 megapixel का camera है, जिसे मैं फोट्रेट्स वगरा आप ले सकते हैं, काफी अच्छी, पीछे का background जो बलर करते हैं, तब बैक्राउंड में से बलर में सरकल आता था, अभी हम उस background में स्टार्स ला सकते हैं, अपन बटरफ्लाइज ला सकते हैं, ऐसे बहुत सारे effect ला सकते हैं, तीसरा camera जो होता है, वो macro camera होता है, macro camera किसी भी object को काफी जादा पास से, जो आपकी आख नी देख सकती, वो आप इस camera से देख सकते हो, तो वो detailing भी काफी अच्छे से ये capture कर सकता है, जी, right, so 50 plus 8 plus 2, ये आपको मिल जाएगा एक ये camera को किस तरह से इसमें use किया जा सकता है, क्या-क्या modes है वो हम एक बार देख लेते हैं, तो यहाँ पर हमारे पास है night mode, उसके अलावा है portrait, photo, video, micro movie की तरह भी यहाँ पर एक effect है, जो already हमें बताया गया है, कि बहुत सारे अलग-अलग effects हम यहाँ पर use कर सकते हैं blur करने के और के videos का भी option है, जो यहाँ पर आप ले सकते हैं, इसके अलावा 60fps का mode भी यहाँ पर selected है, जिसको आप 30 पे भी switch कर सकते हैं, उसके अलावा बहुत सारी settings है यहाँ पर, जो easy to use है, काफी दूढना नहीं पड़ता, आप इसको यहाँ से select कर सकते हैं, अपने use के सब से, जब इसका जो बैक है, वो है UV sensitive, मतलब जब हम धूप में जाएं, या जब भी UV rays इस पर गिरती है, तो इसका color पूरा change हो जाता है, बहुत सारी designs, बहुत सारे stencils भी आप इस पर use कर सकते हैं, मैं आप एक डेमो दिखाना चाहती हूँ, कि किस तरह से, इसके shades जो है वो vary होता है, तो मैंने यहाँ पर यह UV का exposure किया है, and let's see कि इसका effect है, वो किस तरह से आता है, my god, जो color turn out हो रहा है, it looks stunning, like this, तो यह variation, यह shading काफी अच्छा लुप दे रही है, यहाँ पर काफी navy color यहाँ पर आ गया है, and उपर, and लगबग यह जो आता है color इस पर, उबहर के, वो लगबग 20-30 minutes इस पर stay करता है, एक और कोशिश हम कर रहे हैं यहाँ पर stencils के साथ, तो देखते हैं, जो pattern है, वो कितना जादा उबर के इस पर आता है, तो यहाँ पर आप देख सेते हैं, जो यह वेवी stencil हमने यूज किया था, वो काफी अच्छे से उबर के आ रहे हैं दीरे दीरे, तो ऐसे objects या फिर definitely different different shapes भी आप try कर सकते हैं, तो वीवो वैसे भी जाना चाता है, stylish looks के लिए, camera specifications के लिए, लेकिन इस पार जो 5000 उपर एक्स्टा गये हैं, वो आपके आज बतने वाले हैं, क्योंकि वीवो 27 Pro में ऐसा कुछ भी खास नहीं है, जो आप खरीदे हैं, अगर चोटा सा फरक है, जो है उसके software के updates का या फिर उसकी processor का, आपको V27 Pro में, Demensity 8200 का processor मिलता है, और वही चीज अगर आप V27 में देखेंगे, तो आपको Demensity 7200 का processor मिलता है, जो की एक मात्र फरक है, इन दोनों phones का, इसका effect जो है, overall gaming पे या हमारे performance में, phone में कैसा आता है, काफी सा जादा काम आएगा, जादा एक दम नहीं आएगा, बरकि phone की performance आपको V27 में भी काफी अच्छे मिलेगी, पांच हजार आपको बचाने है, तो आप V27 ही मैं प्रिफर करऊं के आपने, तो जैसा कि आपने देखा, प्रोसेसर के अलावा, काफी सारी चीजे, in fact सारी चीजे, V V27 Pro and V27 की same है, look, feel, लेकिन budget थोड़ा सा अलग है, दोनो ही variations को आप 8GB से extend कर सकते हैं, जैसा कि यहाँ पे आप variation देख सकते हैं, 8GB इसमें आपको extended RAM मिलता है, जो भी आपके phone का variant है, वो हर variant में RAM extend हो जाएगा, 8GB RAM जो phone है आपका, वो 16GB RAM तक के extend हो सकता है, अब आप budget भी बत जादीजे भाईया, ताकि हमारे 5,000 रुपे पूरी तरह से बच सके, V27 Pro आप 8GB लेंट लेंगे, तो आपको 37,990, that means 38,000 का पड़ेगा, वही आप अगर V27 लेते हैं, 8GB RAM तो आपको 33,000 का पड़ेगा, 5,000 का difference है, पर सिर्फ प्रोसेसर का ही difference है, जिसमें भी जादा चेंज नहीं हो रहे, जो basic हमी requirement है, वो सारा ही V27 में हमें मिल जा रहा है, जाकि हमारी कैमराज हो, बहुत सारे अपडेट्स हो, सारी चीजें आपको V27 में मिल जा रहे हैं, तो 5,000 रुपीज आपके मैंने आग बचा लिए, एस्थी बहुत सारी बचत वाली चीजे, टेक्निकल गै वेश आते रहेंगे, तिल देन मैं मिलूंगी नेक्स ताइम, बाइ बाइ